वहां खूब नाच गाना चला है चला है जी गाउंवालों का ब्रेकफास्ट ये गाउं की अवर्टें के ला रहे हैं देखिए वहां पर बैठे हैं भाईजी थोड़े पत्थर है थोड़ी लकडिया है और अंदर से लिपाई होती है जी मिट्टी की पाणी रखा हुआ है दोस्तों आज आए हैं हम लोग सजला गाउ में यहां पर एक चोटी सी धाम है शादी की धाम वह नीचे वाले गर में शादी आज मतलब शादी तो होगी है लेकिन जोसका लड़की वालों की तरफ से वह आज यहां पर है और यहां पर हम तीन जने है मैं मितू और साहिल और दोसम्तों यह रही है हमारी रस्ओए अभी रसोई बनाने का प्रोसेस जो है हमारा चला हुआ है अभी टाइम लगने वाला है हमारे पस काफी और यहां पर अवस्ति सा मजलगतर तड़के वगएरा तयार कर रहे हैं और बक्की वहां पर चला है गाउं वालों का ब्रेकफास्ट यह गाउं की आउरतें के ला रहे ह वहां पर बैठे हैं भाई जी हमारे शेर भाई वगयरा सारी है और यह हमारी रसोई के साथ है दोस्तों देखें जाइंट जाइंट बोलते हैं इसको एक बहुत बड़ा घर है पुराना घर है काट कोनी शैली का बना हुआ और काफी तगड़ा वाला गर दोस्तों यह ऐसे 일이 ऐसे हेर घर होते थे जी डेवी देपता ओं के मढढार जासी टैप का घर है अब इसका पता नहीं है मजी कि मढढार है यह कि किसी का परसनल घर है यह लेकिन पहले पहले और अंदर से लिपाई होती है, मिट्टी की जबर्दास्ति है, खिड़कें देखिए, खिड़कें नहीं होती है, यह ब्रेंडे की खिड़कें होती है, जिसको हम पोड़ा बोलते हैं, यहां बैट के दूप गेरत सेखते हैं, अमसर्दियों में, और हमारे वलाखे में दूप सेखना काफी जरूरी होता है, और उसके लिए जगा बनाना भी काफी जरूरी होता है, चलिए, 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 चल बाकी ये तो देखिए हमारे ये भी है ज़रूरी एह मिस्सा हमारे समाज़गा जी द्रोगा साथ हमारे शेरू आई गाओं के लगबग हर कार्ज में ये द्रोगा होते हैं बड़ी आजी क्या तड़के तड़के वाव अवस्ति चिकना थूल दे ने भी ने देमरे बहुँ में प्रट्व गया जिर्ट वह वाव एक त्मच जिमित तुने कर दी आज की रस होई तक है यार हमारी करदे का दिया ना धियार विद्टी जिर रोटी आते ते पंचे थे सदे क्यारा बारा बजे रख वाव कि इन जल दी चलो एंद है कुछ खा लेते हैं यहां पर कुछ एक पलम के पेड़ भी है जहां पर फ्लावरिंग होगी है दिखिए बड़ी आवाली तो हमारी रसुई तयार है दूस्तों आप बस भोग लगाएंगे और चल पड़ेंगे करवा रहे हैं जी हम लोग जखाउन यानि पहली गेड़ बैठ चुके हमारी और इस गेड़ में पता चलता है नमक मिर्च जख झाल, थी तो चल पड़ी है लेकिन खाने वाला यांपर कोई भी नहीं है अभी सारे मेमान निचे नाशने काने में बीजी है और यह दिखिया है और यह दिखिया हमारे गाहूं के जो काम करने वाले लोग है वभी बैट वहैं आराम करने अराय डह पर एस ज़ार बाते हैं चलिए दर उदर की और हमारे असबस्ति साहब यहां पर बैठते हैं तुम्बले मुंटी करके यह फॉन में लगा यह क्या चलिए लोग तो आनी रहे हैं हम ऐसा करते हैं खुद ही बैठते हैं बारी-बारी करके वहां खुब नाच गाना चला है तो ठीक है आज के व्लॉग में बस इतना ही मिलेंगे कर लेकने व्लॉग में तब तक के लिए गुद बाई